कल के डर के बाद आज है उम्मीद का बाजार, जहाँ दुनिया भर के बाजारों में शानदार तेजी का माहौल और भारतीय बाजार कल की रिकवरी को आगे बढ़ाने की करते हुए दिखेंगे कोशिश भी। गैप से खुलने के बाद के एक्शन पर रहेगा खास फोकस। स्वागत है आप सबका Share Bazar LIVE में। नमस्कार, मैं हूं अनिल सिंघवी।
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। तैयार हो जाइए एक्शन के लिए। कल तो हमें बाजार में नर्वसनेस दिखी, बट आज क्या रिकवरी आएगी और रिकवरी पर आपको क्या करना है जानेंगे अनिल जी के साथ भी। सर मॉर्निंग, पहले तो बताएं आज के ट्रिगर्स क्या क्या हैं।
वेलकम बैक. और कल की आपकी जो छुट्टी का दिन रहा आ, उसमें जितना हमने काम किया उस हिसाब से आपकी छुट्टी एक हफ्ते की मानी जाएगी।
<laughs> मैं तो एक दिन की सोच के गया था, मुझे क्या मालूम था इतना सब हो जाएगा सर।
एक हाँ, आपने भले एक दिन की सोची हो लेकिन एक हफ्ते जितना काम कल हो गया।
हम्म, बहुत काम था, बिल्कुल ज़बरदस्त एक्शन
तो कल ज़बरदस्त सेक्शन था और आज भी ट्रिगर्स बहुत हैं और फॉर ए चेंज आज पॉजिटिव साइड पर ट्रिगर्स ज़्यादा हैं।
जी।
आइए देख लेते हैं। स्मार्ट रिकवरी दिखी अमेरिकी बाजारों में, निचले स्तरों से साढ़े तीन सौ अंक उछलकर दो सौ पॉइंट ऊपर बंद हुआ है। नैस्डैक में नैस्डैक ने भी मारी है हाफ सेंचुरी। और कल की उछाल के बाद कच्चा तेल अठासी डॉलर के आसपास सपाट है, ऊपर के स्तर पर थोड़ा बना हुआ है। टाटा स्टील की रेटिंग फिच ने बढ़ाई है, ये एक अच्छा संकेत आता हुआ दिख रहा है आपके लिए। और साथ ही साथ इसराइल के पक्ष में अमेरिका समेत कई बड़े देशों के जॉइंट स्टेटमेंट्स आते हुए दिखे, उन्हें सपोर्ट करने को लेकर। ये है सारे के सारे आज के ट्रिगर्स।
बिल्कुल सर, और यूजुअली सर आप कहते भी हैं कि आप प्रिपेयर कुछ भी करके जाइए, सरप्राइज ही जो है वही आपको बाजार की आउट ऑफ सिलेबस करता ही है।
आउट ऑफ सिलेबस कुछ ना कुछ आएगा ही।
फ्राइडे को हम जॉब्स डेटा के लिए प्रिपेयर करके गए थे, यूएस में रैली आई मजबूत जॉब्स डेटा के बावजूद, बट ये जो वीकेंड के डेवलपमेंट्स हुए हैं इसको एक बार थोड़ा और समझ लेते हैं। कल तो ऑफकोर्स आपने डिटेल में पूरा फैक्टर समझाया था, इन्वेस्टर्स ट्रेडर्स के बारे में भी बात करी थी। बाकी बाजारों ने रिएक्ट कर दिया, यूएस ने बिल्कुल नहीं रिएक्ट किया। जॉइंट स्टेटमेंट आ रहा है यूएस की तरफ से, सहारा है, ट्रेडिशनली हमेशा इसराइल के सपोर्ट में भी रहा है यूएस, हालांकि ग्लोबल पावर के हिसाब से इसे दोनों चीज़ें बैलेंस भी करनी पड़ती हैं। यूएस ने कैसे रिएक्ट नहीं कर दिया, बाकी सबने इतना रिएक्शन दिखा दिया?
ये अच्छा सवाल है दीप। और ये है ना, ये क्या होता है, ये जब खुद में ताकत होती है ना तो दूसरों की कमजोरी पर आप रिएक्ट नहीं करते। ये अमेरिका बार बार और कई बार बताता है।
दिखाता है।
और ये ये आपको तब समझ में आएगा जब कभी आप हमारे कॉन्टेक्स्ट में भी इसको लगा कर देखें।
हम्म, अच्छा,
अब पिछले छः महीनों में कई बार ऐसा हुआ, हम भी कहाँ घटते हैं, क्यों नहीं घटते?
हाँ, नहीं कर रहे थे, बिल्कुल,
क्योंकि हमारे पास भी अपनी ताकत बन रही है। तो हम तो अभी शुरू हुए हैं, जिसमें हमारी अकड़ देखो <laughs> है ना, कई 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 बार बाकी घटते हम नहीं घटते।
हाँ जी करेक्ट, ट्रू,
कल भी देखें ना, बाकी मार्केट के मुकाबले में हम कहाँ ज़्यादा गिरे, है ना।
हम्म,
और पिछले पाँच छः महीनों में तो कई बार यूएस भी घटा, फिर भी हमारे बाजार तो मजबूत रहे। मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में तेजी हो रही है। तो जिस मार्केट में मजबूती है, जिस इकोनॉमी में मजबूती है, जिस बाजार में बड़ा पैसा है, वो घटता नहीं, वो अपने हिसाब से चलता है। और अमेरिका का ये कल का सरप्राइज मूव खुद अमेरिकन के लिए भी सरप्राइज था, क्योंकि कल साढ़े तीन बजे जब डाउ फ्यूचर्स बंद हुए तो डेढ़ सौ पॉइंट नीचे थे, ढाई सौ पॉइंट नीचे थे, सौ पॉइंट की रिकवरी हुई, फिर भी डेढ़ सौ नीचे बंद हुए, राइट।
जी। डेढ़ सौ पॉइंट नीचे थे, बिल्कुल। जी।
सो ऐसा तो कल कोई कारण आपको वैसे देखने को नहीं मिलेगा जिसकी वजह से आपको बढ़ना चाहिए।
करेक्ट।
लेकिन क्या होता है जब आपकी जेब में पैसा हो और आपको इंतजार हो खरीदने का, और खरीदने के लिए आप चाहते हैं कि मेरा लेवल ठीक आ जाए, और लेवल ठीक आने के लिए अगर किसी वजह से बाहर से कोई ऐसा मौका आया, कोई ऐसी खबर आई, तो फॉर ए चेंज बेचने वालों से खरीदने वाले ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं कि चलो मौका मिल रहा है इस वक्त तो है ना, जिनको बेच, अब कल भी आप देखिए जिनको बेच के निकलना है वो बेचेंगे, जिनको डर लगता है वो बेचेंगे।
हम्म। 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 ज़्यादा हो जाते हैं, बिल्कुल। जी।
और सही भी है कि अगर आपकी पोजीशन थोड़ी ज़्यादा है या आपकी रिस्क देखने की कैपेसिटी नहीं है तो फिर आप क्या करोगे, चलो बेचो यार, कम करो, खत्म करो, कोई दो पैसा नहीं बनाए बचे चलेगा, बचाना जरूरी है, यही सोचते हैं।
राइट। ट्रू। बिल्कुल बिल्कुल यही सोचता
तो जब ये वाली कॉन्सेप्ट पे मार्केट ट्रेड कर रहे हो तो फिर ऐसी सिचुएशन में ख़राब खबर पे भी कैसे उछल जाते हैं, वो वाली बात है। दूसरी बात, कल का अमेरिका का मार्केट आपके लिए एक बहुत बड़ा लेसन देता है।
जी।
और लेसन क्या है आपके लिए, सबक क्या है? शॉर्ट टर्म में मार्केट इसीलिए प्रेडिक्ट करना किसी भी, किसी के लिए भी बिल्कुल मतलब इम्पॉसिबल है।
हम्म।
शुक्रवार को अमेरिका में इतनी तेजी हुई है जो आप सोच नहीं सकते।
एब्सोल्युटली।
जॉब डेटा पौने दो लाख के साढ़े तीन लाख आ गए, ठीक है।
एग्जैक्टली। हम्म।
अब कायदे से देखा जाए तो मजबूत जॉब डेटा खराब भी तो माने जा सकते थे कि ब्याज दरें बढ़ेंगी, अभी भी इकोनॉमी में ठंडेपन के संकेत नहीं है, लेकिन उसके विपरीत बाजार भाग गए।
एग्जैक्टली। एग्जैक्टली। बिल्कुल।
gift nifty पूरे शुक्रवार रात को सौ पॉइंट ऊपर तान के खड़ा रहा है सर, है ना।
<laughs> बिल्कुल सर।
शनिवार को अनएक्सपेक्टेड यह हमास वाला काम हो गया, ठीक है।
एब्सोल्युटली।
आप सोमवार को गैप से खुले भी और नीचे गए भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल, और वापस हल्की फुल्की रिकवरी की कोशिश हुई, पहली रिकवरी में बिक गए। किसी ने भी कल साढ़े तीन बजे ये नहीं सोचा कि आप 200 पॉइंट ऊपर भी हो सकते हैं। हालांकि हमने ये जरूर कहा था कि किसी भी तरफ का बड़ा मुंह आ सकता है, ज़रूरी नहीं कि एक तरफ दोनों तरफ आ सकता है, और वो हुआ भी।
आ सकता है।
लेकिन यही शॉर्ट टर्म के मार्केट की खूबी है कि आपको शॉर्ट टर्म में कभी डिफाइन नहीं, लॉन्ग टर्म में आप किसी को भी पूछो, हर आदमी ये कहेगा भाई ठीक है यार, इसराइल हमारे हमारे से हमारे मार्केट पे, हमारे देश पे, हमारी इकोनॉमी पे एक लिमिट से ज़्यादा कोई खास असर नहीं पड़ता।
नहीं पड़ता।
हमारे लिए एक ही फैक्टर है कच्चा तेल, उसके अलावा हमें कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता।
हम्म। बिल्कुल।
ठीक है, पाँच पंद्रह कंपनियों को फ़र्क पड़ जाता है, ये वो अलग बात है, but broadly as a country हमें फ़र्क नहीं पड़ता, बहुत कम को फ़र्क पड़ता है, क्योंकि उसका हमारे साथ ट्रेड और वर्ल्ड ट्रेड में हिस्सा बहुत छोटा है।
नहीं पड़ता।
लेकिन शॉर्ट टर्म में मार्केट कैसे बिहेव करेंगे, अनएक्सपेक्टेड कैसे बिहेव करेंगे, ये पिछले तीन दिन में अगर आपने नहीं सीखा तो ज़िंदगी में कभी नहीं सीखेंगे।
हम्म।
ये तीन दिन सबसे बेस्ट तीन दिन के लेसन्स हैं, ये लेसन्स आपने अटेंड किए शुक्रवार से लेकर सोमवार तक और आज मंगलवार का, तो आप काफ़ी हद तक समझ जाएंगे कि आप क्यों मार्केट को ओवरनाइट प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, क्यों मार्केट में ओवरनाइट पोजीशन रखने पर आपको हमेशा हेजिंग या रिस्क मैनेजमेंट ज़रूरी है।
जी।
ये बढ़िया है। चलिए, ये तो बात हुई मार्केट के लेसन की जो हमें तीन दिन में सीखने को मिले।
हम्म। जी।
लेकिन अमेरिका की जो आपने स्पेसिफिक बात की, अमेरिका में वैसा देखा जाए तो एक भी खबर का फ्लो ऐसा नहीं जिसकी वजह से अमेरिकी बाजार साढ़े तीन सौ रिकवर हो। डेढ़ सौ नीचे खुलना जायज़ था, इतना ही खुलना था, बिल्कुल ठीक है।
जी।
रिकवरी जो आई दीप, रिकवरी के पीछे अगर आप जॉब डेटा माने तो वो तो शुक्रवार को आ चुके थे।
आ चुका है,
डॉलर इंडेक्स आपका वही 106 के आसपास मेंटेन है।
आसपास है।
बॉन्ड यील्ड थोड़ी सी घटी है। हाँ, एक डेवलपमेंट जरूर हुआ है जो जिक्र करना चाहिए। फेड के दो सदस्यों के बयान आए हैं कल देर रात। एक ने भाई साहब ने बॉर्डर आया, बोले कि ये चलेगा नहीं, इतनी जिस तरह से अभी भी महंगाई काबू में नहीं आ रही है तो टाइट तो करना पड़ेगा, मतलब ब्याज दरें ऊपर रखना जरूरी है। उसके बाद दूसरे भाई साहब का बयान आया, वो बोले कि यार इतनी भी क्या सख्ती, थोड़ा आराम से चलो, हड़बड़ी क्या है, जल्दी क्या है, मतलब थोड़ा सा लिबरल है।
हम्म।
तो मतलब दोनों सदस्यों के बयान बिल्कुल अलग अलग थे, लेकिन जो दूसरे वाले हैं ना वो ज़्यादा पसंद आए, है ना।
<laughs> करेक्ट, हाँ
ये इसका मतलब अमेरिकी मार्केट आपको पिछले दो सेशन से कुछ कह रहे हैं, इसको सुनिए और समझिए क्या कह रहे हैं।
जी, हम्म,
शुक्रवार को जॉब डेटा बहुत मजबूत आए, जॉब डेटा के दम पे आप घट भी सकते थे कि ब्याज दरें तेजी से बढ़ेंगी, अभी भी बढ़ाने का स्कोप है, हायर फॉर लॉन्गर, नहीं वैसा नहीं हुआ, लेकिन तेजी का मूड हो ना तो खराब खबर में भी अच्छी खबर दिखती है, बढ़ गए।
yes, करेक्ट correct, यस, हम्म, अच्छी खबर दिखती है,
कल का सेशन देखिए, इसराइल की खबर कहाँ से अच्छी, क्या क्या अच्छा है उसमें, लेकिन अच्छी खबर खराब खबर पे भी बढ़ गए।
कुछ भी अच्छा नहीं है। हम्म
तो अमेरिकी बाजार बढ़ना चाहते हैं, बुरी खबर पर रिएक्शन अच्छा दे रहे हैं, और कल ये हुआ।
हम्म
तीसरी चीज, फेड के दो सदस्यों ने दोनों ने बयान अलग अलग दिए, एक ने बहुत खराब बोला, एक ने अच्छा बोला, और फोकस किस पे, अच्छे वाले पे, कैसे वो भी बता दूं।
यस, अच्छा बोला,
कल से पहले तक तीस इकतीस परसेंट लोग मान रहे थे कि अगली पॉलिसी में ब्याज दरें बढ़ेगी अमेरिका में एक और हाइक।
बिल्कुल।
जैसे ये बयान आया उन्होंने कर दिया चौदह परसेंट, यानी आधे लोगों ने मान लिया नहीं, नहीं ब्याज दरें नहीं बढ़ेगी।
इमीडिएटली
दूसरे वाले भाई साहब ठीक हैं जो कह रहे हैं कि ज़्यादा सख्ती मत करो, इतनी मत बढ़ाओ, हो जाएगा ठीक। सो हो क्या रहा है अमेरिकी बाजार का माइंडसेट आप समझिए, वो ये कह रहे हैं कि मुझे बुरी खबर पे भी बढ़ना है, घटना नहीं है।
बढ़ना है, हम्म,
ये कल का पूरा आपके लिए सामने ये सिचुएशन है एक्चुअली, इस पे फोकस।
तो ये सिचुएशन निकल,
सो ओवरऑल ठीक है दीप, बाकी तो
ठीक है। चलिए, ये तो रही अमेरिका की बात। कल इस समय करीब सौ पॉइंट नीचे आपका gift nifty दिख रहा था और उसके बाद तो थ्रू द डे वीकनेस रही ही है, हम फिसले भी हैं। आज सौ पॉइंट ऊपर आपका gift nifty दिख रहा है, बाकी बाजार भी अच्छे मूड में दिख रहे हैं। आज रिकवरी तो खैर आएगी, कितनी टिकाऊ रहेगी और उसमें क्या करना है ये जरा समझिए।
इमोशंस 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 कंट्रोल करो।
कंट्रोल नहीं है,
हाँ करो, जब सौ घटे तो बहुत डरो मत, जब सौ बढ़े तो कूदो मत, डांस मत करने लगे।
यही तो नहीं होता सर, यही तो नहीं होता
हाँ हाँ, ये तो वही वही चीज़ है ना दीप। तो देखिए पहली चीज़ तो ये कि जो ये इतनी बड़ी समस्याएं होती ना, इसराइल हमास टाइप की, रशिया यूक्रेन टाइप की, चाइना ताइवान टाइप की, जो चाइना ताइवान तो भगवान की दया से अब तक डायरेक्टली कुछ ऐसा हुआ नहीं,
जी। हम्म,
ये न तो एक दिन में शुरू होती ना एक दिन में खत्म होती, ठीक है, लेकिन सालों साल चले, लेकिन मार्केट का रिएक्शन जितना शुरू में तेजी का होगा उतना धीमे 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 कम हो जा होता जाएगा, ये क्लियर है।
ट्रू सर, बिल्कुल। बिल्कुल।
सेम इसका सबसे टिपिकल एग्जांपल कोविड था।
हम्म।
जब पहला केस आया जितना मार्केट गिरा उतना एक लाख केस आया उस दिन नहीं गिरा, है ना, पहले केस में गिर गया, एक लाख में केस में नहीं गिरा, है ना, कि दिन के लाख आ रहे तो नहीं घट रहा, लेकिन पहला केस ये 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 मार्केट क्या होता है कि डाइजेस्ट करते जा रहा है।
एग्जैक्टली सर, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, माइंड में आ गया कि हाँ ये, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अगर कल 100 पॉइंट घटे तो आप बिल्कुल ही खराब हो जाएंगे, ट्रेडिंग रेंज को नीचे तोड़कर चले जाएंगे। आज 100 पॉइंट बढ़ेंगे तो ऐसा नहीं कि आप ट्रेडिंग रेंज को ऊपर फाड़ के निकल जाएंगे। रिस्क अभी भी है, बड़े मूव अभी भी आएंगे, खबरें किसी भी तरह की आ सकती है, अच्छी भी बुरी भी। आज जैसे कहीं इंटरनेशनल मीडिया में चल भी रही थी खबरें, अल जजीरा की, पता नहीं कि वो बोल रहे कि भाई हमास चाहता है शांति वार्ता। अब भाई साहब एक दिन में कौन शांति वार्ता करता है
एग्जैक्टली आपने शुरू किया
ना, और एक दिन में थोड़ी हाँ। थोड़े तो लड़ेंगे ना।
हम्म।
और इसराइल भी कौन सा पहले जब तक थोड़ा बहुत ठोकेगा मारेगा नहीं तब तक तो वो भी शांति वार्ता के हाँ भी नहीं बोलेगा। सो ऐसी चीज़ों में भरोसा मत करिए।
एग्जैक्टली हम्म।
तो अभी भी क्या है, कुछ कुछ खबरें अच्छी भी आ सकती हैं, अच्छी से ज़्यादा बुरी भी आ सकती है।
हम्म।
अचानक से हमले तेज वेज हो जाए, अचानक से कोई दूसरा देश कूद जाए, अचानक से कुछ क्या हो सकता है आपको मुझे अंदाज़ा नहीं है। इसलिए आ, मेरा पॉइंट सिंपल है, अभी भी आपको एक ही चीज़ करनी है, वो ये कि सावधानी। और सावधानी में सिंपल एक ही चीज़ है, जब बुरी खबरों के दम पर आप ट्रेडिंग रेंज के निचले सिरे पर आएंगे तो खरीदना है। और आज गैप से ऊपर खुल के ट्रेडिंग रेंज के ऊपर के किसी की सुनना मत, प्रॉफिट बुक करना और बैठना शांति से, वापस लेने की जगह बना के रखो, हल्के रहो, कैश रखो, दोनों तरफ मौके मिलेंगे। ये बाज़ार ट्रेंडिंग नहीं है, एक तरफा तेजी का नहीं है, एक तरफा मंदी का नहीं है।
हम्म।
वो सीमित दायरे के बाज़ार को मैंने अब नया नाम दे दिया, लेन देन का बाज़ार।
लेन देन का
लेते रहो, देते रहो, लेते रहो, देते रहो, है ना, लेन देन, लेन देन करो, हाँ, ताकि आपके भी पैसे बने, आपके ब्रोकर के भी बने, एक्सचेंजेस के भी बने, सरकार का भी रेवेन्यू बढ़े, सबके लिए फ़ायदे की बात है।
अच्छा टर्म है। हम्म।
और हमें भी बोलने के लिए बहुत कुछ मसाला मिल जाता है, <laughs> ठीक है। सो I think ये ट्रेडिंग रेंज का मार्केट है दीप, तो हायर रेंज पर आज आने पर प्रॉफिट बुकिंग बिल्कुल करनी चाहिए, हंड्रेड परसेंट करनी चाहिए। गैप से खुलने के बाद थोड़ा और ऊपर आने दीजिए, शॉर्ट कवरिंग हो जाने दीजिए, थोड़ा बहुत एग्रेसिव बाइंग हो जाने दीजिए। कई चीज़ें अच्छी हैं आज के सेशन में, वो भी आपके काम की है, बट ओवरऑल आपको रेंज में ही रहना है। अभी तक रेंज से बाहर निकलने के संकेत है नहीं।
हम्म।
क्यों नहीं है? यूएस आपका मजबूत है, लेकिन कच्चा तेल अभी भी ऊपर है, ये बाहर के ग्लोबल संकेत।
बिल्कुल।
और इसराइल हमास से खबरें खत्म नहीं हुई है, अच्छी बुरी कभी भी आ सकती है।
हम्म।
ये पॉजिटिव साइड पे क्या है, लोकल फंड्स की इस, इस महीने की सबसे बड़ी खरीदारी आई है, कल बाईस सौ करोड़ प्लस का, तो लोकल फंड ने मौका देख लिया, कल खरीद लिया।
करेक्ट सर।
एफ I की बिकवाली कल बड़ी हो सकती थी और होनी चाहिए थी, एफ आई तो ऐसे टाइम पे बेचने के मूड में ही आते हैं, सुबह सुबह धुलाई करो, लेकिन कल बहुत कम बेचा है, सिर्फ हज़ार करोड़ का कैश मार्केट में। और एफ एन ओ में भी दीप में बताऊँ आपको कोई बहुत ज़्यादा बेचा नहीं, सिर्फ तीन सौ करोड़ के इंडेक्स फ्यूचर्स, साढ़े पाँच सौ करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स।
मैं मैं वही बहुत कम एक्टिविटी है।
तो कल के मूड माहौल को देखते हुए तो कल तो क्या हुआ, कल तो more than selling pressure, lack of buying, खरीदना नहीं किसी को, और सही भी है, कोई क्यों खरीदे कि इसलिए इस, ये तो नहीं पता ना कल दो सौ ऊपर मिलेगा तो आप भी खरीद लूँ। तो खरीदारी एक तो ये कि लैक ऑफ बाइंग है, और दूसरा ऐसे मौके पर दो ही तरह के लोग बेचते हैं, एक तो एग्रेसिव एफ आईज जिनको लगता है खराब होगा मार्केट वो बेचेंगे, या फिर दूसरा ढीले ढाले ट्रेडर्स या इन्वेस्टर्स जो पोजिशनली लेते हैं, थोड़ा सा नीचे देखे डर लगता है तो फिर बोले यार मेरी ट्रेडिंग पोजीशन हल्की करता हूँ। तो वो लॉन्ग अनवाइंडिंग का प्रेशर ज़्यादा था कल, बजाय इसके कि वाकई में डिलीवरी बेस बड़ी सेलिंग। सो हज़ार करोड़ की सेलिंग तो आप आराम से, और एफ एन ओ के मिला के भी देखें तो कोई आपकी अठारह सौ सत्रह सौ करोड़ से ज़्यादा की सेलिंग है नहीं वो, और सामने छब्बीस सौ साठ करोड़ की, बाईस सौ बोल गया मैं, छब्बीस सौ साठ करोड़ की कैश में खरीदारी है, और कोई ब्लॉक डील नहीं, कोई ब्लॉक डील नहीं, पूरी कैश में।
Exactly. कैश में खरीदारी है। यस सर कुछ ऐसा बड़ा हम बिल्कुल।
सो आई थिंक मेरे ख्याल से फ्लोज के लिहाज से भी हम ठीक है और बाकी खबरों के लिहाज से भी आज ठीक है।
बिल्कुल।
तो दो फैक्टर आपके पॉजिटिव हैं, नेगेटिव साइड पर अभी भी आपके लिए कच्चा तेल ऊपर है, और अनिश्चित तौर पे अगर वो है इसराइल हमास की क्या खबरें आती वो आपको मुझे पता है
यस सर वो तो देखनी पड़ेगी बिल्कुल सर। ठीक है तो अनिश्चितता है अभी भी बट आपने जैसा कहा लेन देन का मार्केट है तो लेवल्स को और रेंज को रिस्पेक्ट करना है। तो आज के लिए कुछ खास बातें स्ट्रैटेजी
बिल्कुल है। आ, पहले तो ये कि आज इसराइल और हमास के बीच में कोई नई नई बुरी खबर नहीं आने से राहत है थोड़ी सी। मेरा ये मानना है कि ट्रेडिंग पोजीशन अब भी आपको कम ही रखनी चाहिए, हल्की ही रखनी चाहिए, और जितना आप ट्रेड करने का मन करे ज़्यादा से ज़्यादा इंट्राडे रखें, ओवरनाइट पोजीशन कम से कम रखें, और रखें तो बिल्कुल हेजिंग के साथ में रखें और अपने रिस्क मैनेजमेंट के साथ रखें। तो ओवरनाइट पोजीशन जितनी कम रहेगी उतनी चैन से नींद आएगी। पैसा नहीं बनेगा हो सकता है बड़े मूव पे, लेकिन एटलीस्ट आपके लिए घटेगा भी नहीं। ठीक है, एक चीज़। अब आपकी जो स्ट्रेटेजी वो बहुत काम की, वो मैं बता देता हूँ। ट्रेडिंग रेंज के लोअर एंड पर आपको खरीदारी करनी है, और वो लोअर एंड क्या है वो होता है उन्नीस तीन सौ पचास, उन्नीस चार सौ पचास आपका तुरंत लोअर एंड है, यहाँ पे खरीदारी करनी है। बैंक निफ्टी तैंतालीस छः सौ, तैंतालीस आठ सौ आपका सपोर्ट जोन है, ये लोअर एंड है, यहाँ पे हल्की फुल्की खरीदारी कीजिए। अच्छा, खरीदारी भी जरूरत से ज़्यादा नहीं करिए, थोड़ी थोड़ी करो। कई बार ऐसा होता है ना, मार्केट वोलेटाइल ज़्यादा होता है, मूव फास्ट देता है, लोगों को लगता है एक ही दिन में सारा पैसा बना लो, बनेगा ही नहीं।
हम्म।
मैं आपको गारंटी से लिख के दे सकता हूँ, करके देख लो।
हम्म।
जिस दिन आप बड़ा करोगे उस दिन उल्टा हो जाएगा, छोटा करोगे उस दिन पैसा बन जाएगा।
हो जाएगा। मैं एक्चुअली ये आपसे बात करनी थी। फ्राइडे को हम अच्छे एक्शन में थे।
हम्म हम्म
जो लॉन्ग्स लेके गए फ्राइडे को वो मंडे को रोएँगे। जो कल शॉर्ट्स लेके गए वो आज रो
करेक्ट, बिल्कुल। तो ऐसे सिचुएशन में जब अनिश्चितता ज़्यादा हो तो क्यों ओवरनाइट पोजीशन रखनी है?
क्यों रखनी है?
और रखनी तो इतनी रखो कि हेजिंग के साथ रखो, या उतना रखो कि एक आध परसेंट का मुंह ऊपर नीचे अलग आ जाए तो मैं संभाल सकूं, है ना।
आप पचास। हाँ।
सो इसीलिए सो ट्रेडिंग रेंज के लोअर एंड पे आए तब आप ओवरनाइट पोजीशन रखिए, ट्रेडिंग रेंज के हायर एंड पे आए तब आप शॉर्ट पोजीशन रखिए।
हम्म।
अगर आपको रेंज के बीचों बीच में आप ओवरनाइट पोजीशन लेके जा रहे हैं तो आपके गैप अप गैप डाउन के रिस्क में आपके पैसे लगने के चांस ज़्यादा है।
हम्म।
क्लियर? अब आइए ट्रेडिंग रेंज के ऊपर के सिरे पे मुनाफा वसूली भी करनी है और वो कहाँ करनी है? वो उन्नीस छः सौ पचास, उन्नीस सात सौ पचास आपकी रेंज है, आप प्रॉफिट बुक करें। क्लियर है? बैंक निफ्टी में चौवालीस चार सौ, चौवालीस छः सौ है, जहाँ पर आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी है। तो मैंने आपको दोनों रेंज दे दी। अब आज और कल में कभी भी आपको मार्केट इस रेंज में ऊपर में मिले वहाँ प्रॉफिट बुक कीजिए, नीचे में मिले वहाँ पर आप खरीदारी कीजिए, सिंपल।
हम्म ठीक है। तो ये है आपके लिए आ, कुछ बड़ी बातें और ख़ास बातें आज की। सेटअप भी समझाएँ सर, आज के संकेत क्या कह रहे हैं आपको?
ग्लोबल पॉजिटिव है, एफ I negative है, घरेलू फंड्स के पॉजिटिव हैं, वायदा कारोबार न्यूट्रल, सेंटीमेंट अचानक से न्यूट्रल हो गया, <laughs> ट्रेंड है पॉजिटिव।
हम्म
निफ्टी उन्नीस चार सौ पैंसठ, उन्नीस पाँच सौ पच्चीस आज का सपोर्ट जोन है, जहां आप बंद हुए उन्नीस पाँच सौ बारह के आसपास, वहां से सपोर्ट जोन में ही आप बंद हुए हैं। ठीक नीचे उन्नीस तीन सौ चालीस से उन्नीस चार सौ पैंतीस, ये सौ पॉइंट की रेंज बहुत मजबूत सपोर्ट का काम करेगी, खरीदारी करनी चाहिए इस रेंज में। ऊपर पाँच सौ पचहत्तर, छः सौ पचास पहले इस रेंज को हम टेस्ट करेंगे और इस रेंज में थोड़ा टाइम पास करेंगे। 650 के पार निकले तो उन्नीस छः सौ पचहत्तर, उन्नीस सात सौ पैंसठ, दीप इस रेंज में हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट बुकिंग करनी है। अब आपको 675 पे ही कर लेनी है, 725 पे करनी है, सात सौ पैंसठ पे, ये आपको वक्त बिताएगा। इसी के लिए कंटिन्यूस ट्रेडिंग सेशन नौ पंद्रह से के बाद रखा गया है। वो वहाँ पर मूड माहौल देखकर, स्क्रीन देखकर, बाय फ्लो देखकर, ग्लोबल मार्केट्स को देखकर, खबरों को देखकर वैसे डिसाइड करें, लेकिन करना जरूरी है।
करेक्ट सर, ठीक है,
डन। बैंक निफ्टी तैंतालीस छः सौ, तैंतालीस आठ सौ पहला सपोर्ट जोन है। वैसे ये टूटा नहीं चाहिए, टूटा तो मामला सीरियस है, लेकिन फिर भी अगर गलती से टूटता है तो तैंतालीस तीन सौ पचास, तैंतालीस पाँच सौ अगला मजबूत सपोर्ट है। ऊपर की तरफ चवालीस एक सौ, चवालीस दो सौ पच्चीस पहली रुकावट की रेंज, चवालीस तीन सौ, चवालीस पाँच सौ तक जा सकता है और वहाँ पर आपको प्रॉफिट बुकिंग और बिकवाली दोनों ही करनी भी चाहिए, ये आपके लिए।
ठीक है सर। बड़े लेवल्स तो ये निकल गए। डेटा सर, एफआईएस की पोजीशन में कुछ बदलाव नहीं देखा, पुट कॉल रेशियो भी ठीक है।
कोई बदलाव नहीं, सत्ताईस परसेंट वहीं की वहीं एफ I की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन न ज़्यादा है, ज़्यादा तो किसी हिसाब से नहीं है। पुट कॉल रेशियो भी थोड़ा सा घटकर ही आया है, निफ्टी बैंक निफ्टी पर तो हल्के ही हैं, विक्स तो बढ़ना निश्चित था ग्यारह परसेंट इस तरह के माहौल में बढ़ा ही है।
ठीक है, स्टॉप लॉसेस फिर कल वाला
कली वाला उन्नीस चार सौ पच्चीस इंट्राडे क्लोजिंग दोनों बेसिस पे यही इंट्राडे स्टॉप लॉस हो गया। अब देखिए कल इंट्राडे भी ट्रिगर नहीं हुआ, क्लोजिंग भी नहीं ट्रिगर हुआ, तो आप बच गए, ठीक है ना।
जी। हम्म
आज भी यही रखिए। बैंक निफ्टी पर स्टॉप लॉस थोड़ा सा नीचे किया है, इंट्राडे और क्लोजिंग दोनों ही फोर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड। इसमें एक ही चीज़ और बोलूँगा दीप, पच्चीस पचास पॉइंट का डिसीजन आप ले लो।
जी सर,
ऐसा ऐसा मत बोलना कि तैंतालीस पाँच सौ नब्बे हो गया तो मेरा तो ट्रिगर हो गया और बाद में चौवालीस हज़ार हो गया।
रखना पड़ेगा।
अब ये इतना तो मतलब है ना, मैं तो राउंड फिगर में भी बता सकता हूँ, मैं चार्ट्स तो देखता नहीं, ठीक है।
जी।
ये एग्जैक्ट यही पॉइंट निकल के आया और उसमें भी आजकल चार्ट्स में भी यही होता है, वही पॉइंट निकल के आया तो सबका पॉइंट वही निकलता है, फिर वहाँ स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है, फिर बढ़ जाता है।
हाँ, फिर सब बढ़ जाता।
तो तैंतालीस छः सौ के आसपास थोड़ा देख लीजिए कि टिकता है क्या, क्या है क्या नहीं, मूड माहौल के साथ ये आपका स्टॉप लॉस डन।
गॉट it sir, ठीक है।
ओके शॉर्ट का शॉर्ट का तो हम्म।
शॉर्ट का तो बताना है हाँ। शॉर्ट का नहीं बताया हाँ। थोड़ा नीचे किया मैंने दीप उन्नीस सात सौ पच्चीस।
ठीक है।
ये शॉर्ट पोजीशन पे स्टॉप लॉस है इंटरडे और क्लोजिंग में। अब आप क्लोजिंग आप बोलेंगे दूर है। एक्चुअली दो दो सौ पॉइंट से पहले स्टॉप लॉस ढंग का मिलता नहीं है।
नहीं मिल रहा है।
यानी कि एक परसेंट का एक परसेंट तो रखना पड़ता है एक्चुअली बैंक निफ्टी में फिर भी मैंने कोशिश की छोटा दूँ चौवालीस एक सौ पचास कल के हाइस के ऊपर का और क्लोजिंग चवालीस चार सौ। वैसे आप मुझे पूछेंगे तो चवालीस छः सौ के पहले कोई ढंग ढंग का स्टॉप लॉस मिलता नहीं है। कहाँ इतना सात सौ पॉइंट दूर का देंगे अच्छा नहीं लगता।
<laughs> ठीक है सर।
तो चवालीस चार सौ रख लीजिए। जी।
गॉट इट नई पोजीशंस बताएँ सर।
खरीदे निफ्टी उन्नीस हज़ार चार सौ पच्चीस के स्टॉप लॉस के साथ और टारगेट उन्नीस पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचहत्तर, छः सौ पच्चीस, छः सौ पचास, छः सौ पचहत्तर और सात सौ पच्चीस। ये है छः टारगेट जिसके लिए ऊपर खरीदी खरीदारी। बेचना चाहते हैं तो बेचने का मन बनाएँ और ज़रूर बेचिए। उन्नीस हज़ार छः सौ पच्चीस इसको उन्नीस जो बेचने की रेंज है इसको उन्नीस छः सौ पचास से कर दीजिए। छः सौ पचास से छः सौ पचास सात सौ पच्चीस रेंज है जहाँ पर आप बेच बेच सकते हैं। उन्नीस छः सौ पचास से उन्नीस सात सौ पच्चीस और ऊपर का टारगेट स्टॉप लॉस सेम रहेगा उन्नीस आठ सौ का। टारगेट जो बनेंगे दीप वो उन्नीस पाँच सौ पचहत्तर पाँच सौ पचास दो छोटे टारगेट है। चार सौ पचासी चार सौ पैंसठ और चार सौ पैंतीस तक के बड़े टारगेट के लिए आपको करनी है यहाँ पर बिकवाली भी। दोनों ही करिए, रेंज में खरीदारी भी कीजिए और बिकवाली भी।
हम्म। और बेचना भी जैसे आपने कहा लेन देन की मार्केट।
हम्म।
बैंक निफ्टी
खरीदे बैंक निफ्टी तैंतालीस हज़ार छः सौ के स्टॉप लॉस के साथ और एक बार चवालीस हज़ार पार हो जाए तो कल के लोस पे स्टॉप लॉस ले आए तैंतालीस आठ सौ के नीचे। और टारगेट जो बनेंगे चवालीस एक सौ एक सौ पचास दो सौ पच्चीस तीन छोटे टारगेट हैं। तीन सौ तीन सौ पचास दो मीडियम टारगेट है चवालीस चार सौ चवालीस पाँच सौ तक के बड़े टारगेट के लिए। अब जो आइए बैंक निफ्टी बेचने बेचने में दीप एक बड़ी समस्या हो रही है, कहाँ बेचे नहीं समझ आ रहा। अगर मुझे फ्रैंकली आप पूछे मैं चौवालीस चार सौ पाँच सौ के आसपास ही बेचना चाहता हूँ, उसके नीचे नहीं बेचना चाहता हूँ, तीन सौ से मूड बनाना चाहता हूँ, लेकिन अब वो भी लगता है कि इतना बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा तो तो चवालीस दो सौ पे देखिएगा वहाँ पे जहाँ से रेंज शुरू हो रही है। एक कभी भी मैं रेंज देता हूँ बिकवाली की तो इसमें एक चीज़ ध्यान रखिए कि रेंज का जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहाँ पे आपको मूड माहौल चेक करके करना है और रेंज का ऊपरी सिरा जब भी आए वहाँ पक्का बेचना है। जैसे चौवालीस चार सौ आ गया तो पक्का बेचिए। निफ्टी में आ रहा है कि उन्नीस छः सौ पचास सात सौ पच्चीस तो छः सौ पचास पे देखना है, लगे तो बेच दीजिए वहाँ, सात सौ पच्चीस पक्का बेचना है, वहाँ सोचना नहीं है, क्योंकि जब तक वो हाई रेंज पे पहुंचेगा ना तब तक तो सब कुछ अच्छा लगेगा, लेकिन तब देना ही देना है।
करेक्ट सर
रिस्क नीचे बेचने में, रिस्क ऊपर बेचने में नहीं है।
हम्म।
लेकिन हम हमारी थॉट प्रोसेस उल्टी होती है, जब इतना हाई पे होगा तो ऐसा लगता है अब क्यों बेचना, अब तो बढ़ने वाला है।
करेक्ट
तो ये हाई रेंज में 400 के आसपास तो बेचना ही है। स्टॉप लॉस 550 का होगा।
हम्म।
टारगेट जो बनेंगे चौवालीस एक सौ चौवालीस नौ तैंतालीस नौ सौ पचास दो छोटे टारगेट है, तैंतालीस नौ सौ आठ सौ पचास दो मीडियम टारगेट है, तैंतालीस आठ सौ तैंतालीस छः सौ तक के बड़े टारगेट के लिए करनी है बिकवाली।
हम्म समझ गया सर। चलिए ये आपके सारे बड़े लेवल्स और इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी आ रही है।
अच्छा, बैन लिस्ट यहाँ पर दो नए स्टॉक्स आ गए हैं बैन में आपके लिए, एमसीएक्स और एलएनटी फाइनेंस। चार स्टॉक्स पहले ही बैन में थे, Delta, PNB, Manappuram, IB housing. तो आज छह स्टॉक्स हैं बैन में, फ्रेश एंट्री है एमसीएक्स और एलएनटी की। आ, कुछ और इंपॉर्टेंट लेवल सर वायदा कारोबार के लिहाज से?
वायदा कारोबार में 19,500 मेक और ब्रेक लेवल वही है जहां पर आप कल बंद हुए हैं। छिहत्तर लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है, हाईएस्ट है, और ऊपर की तरफ उन्नीस छः सौ पे सत्तर लाख शेयर है, छः सौ के ऊपर खुलेंगे आप, बाकी बाद में सात सौ के आसपास। तो डेटा थोड़े कम है, बहुत ज़्यादा है नहीं। बैंक निफ्टी का जहाँ तक सवाल है दीप, एक ही लेवल है मेक और ब्रेक, चौवालीस हज़ार चौवालीस हज़ार के कॉल्स और पैंतीस लाख शेयर हैं। आज आज उसके ऊपर निकल कर टिकेंगे तो हल्की फुल्की शॉर्ट कवरिंग होगी, नीचे में कोई खास डेटा है नहीं, बस सिंपल।
गॉट इट सर. चलिए, ये है आपके लिए सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स और आज की स्ट्रैटेजी। बट स्टॉक्स पर है भरपूर फोकस और आज दो स्टॉक ऑफ द डे आ रहे हैं।
दो नहीं, एक ही, एक ही देने का मैं मैं सोच रहा हूँ दो से एक कम कर दे।
दो, एक ही, अच्छा एक ही देना है उन्होंने, चलिए एक कम कर दें अभी ओपनिंग के बाद,
हाँ, एक अगर आपने दो बोल दिया तो आपकी भी बात रखूंगा। चलो पहले बिल्कुल
पहले बिल्कुल जी।
तो पहले तो जोमेटो यहाँ खरीदारी करने की राय है।
जोमेटो बिल्कुल,
आ, हमारा ऑल टाइम फेवरेट स्टॉक है। सौ रुपये पचास पैसे का स्टॉप लॉस लगा कर खरीदे, एक सौ पाँच पचास, एक सौ सात दो टारगेट के लिए खरीदारी करनी है। एक तो क्वार्टरली रिजल्ट्स जो आएंगे इस बार फिर से मजबूत रहनी चाहिए, जैसा हमारा अनुमान है। पिछली बार जिस तरह से प्रदर्शन ज़बरदस्त किया है जो जोमेटो ने, पहली बार ब्रेक इवन किया है, अगली बार का टारगेट है कि ये नहीं, इसके नेक्स्ट क्वार्टरली रिजल्ट्स में ब्लिंकिट भी आपका कर देगा ब्रेक इवन, और अगर सरप्राइज के तौर पर इसी क्वार्टर कर दिया तो फिर कहना ही क्या। और प्रॉफिटेबिलिटी इस बार की और बढ़कर आएगी तो मुझे लगता है जोमेटो ये स्टॉक ऑफ द डे आपके लिए हो सकता है। और दूसरा, चूंकि आपने दूसरा कहा तो मैं कल ही वाला स्टॉक अपना रिपीट भी करना चाहता हूँ।
अच्छा,
कल मैंने टीसीएस भी दिया था, कल मार्केट के मूड माहौल के साथ कम बढ़ा और जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स थे जिनको बेचना था करना था वो बेच दिया, लेकिन थोड़े मजबूत हाथों ने खरीदारी भी की है टीसीएस में।
हम्म
मुझे लगता है टीसीएस अपने कल के रन को थोड़ा और आगे बढ़ाने की कोशिश करेगा। तो जिन लोगों के पास है आराम से हड़बड़ी में ना बेचे, रखे, डाउन साइड रिस्क कम है। रिजल्ट्स हैं नो डाउट कल देर शाम तक आएंगे तो रिजल्ट का रिएक्शन तो आना ही है, बट मुझे लगता है कि अगर रिजल्ट अच्छा है तो वैसे ही दौड़ लगा लेगा, और रिजल्ट कम अच्छा है या ख़राब आए तो बायबैक आपको सपोर्ट दे देगा।
हम्म
तो ऐसी सिचुएशन में आपकी लॉन्ग पोजीशन रखें, ख़राब रिजल्ट आए तो और एक्यूमुलेट कर लें, और अच्छे रिजल्ट आ जाए तो एंजॉय कर लें, करें ज़रूर कुछ ना कुछ।
हम्म ठीक, करें कुछ ना कुछ एक्शन आना चाहिए इसमें भी। ठीक है, तो चलिए जोमैटो पर तो आज रखनी है आपको नजर, ये तो क्लियर है। टीसीएस पे आपके लिए फोकस में रह सकता है। ये आपके लिए कुछ बेहतरीन कॉल्स और पूरी स्ट्रैटेजी आज की आई। बाकी जो खबरों वाले शेयर्स हैं ये भी समझे हमारी टीम के साथ कुशल, अरमान और साथ ही आशीष हमारे साथ तैयार। कुशल मॉर्निंग, बताएं ट्रिगर्स और खबरें कौन सी लेकर आए हैं?
मॉर्निंग दीपा, ट्रिगर्स के लिहाज से आज कैश मार्केट से जीएम ब्रिवरीज इसके नंबर्स आते हुए दिखेंगे। साथ ही लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स यहाँ पर क्यूआईपी के इशू प्राइस पर कंपनी विचार करती हुई दिखेगी और स्टील एक्सचेंज ऑफ इंडिया भी फंड जुटाने पर बोर्ड बैठक करेगा। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक इसके करीबन 33.24 करोड़ शेयर्स लिस्ट होते हुए दिखेंगे जो कि क्यूआईबीज को अलॉट भी हुए थे।
गुजरात थेमिस बायोसाइन और बायोसिन और थेमिस मेडिकेयर, ये दो स्टॉक्स हैं जिनके स्टॉक स्प्लिट्स का ऐलान हुआ था, तो उसकी आज एक्स डेट है और साथ ही विभिन्न मिनिस्ट्रीज के साथ आज से प्री बजट मीटिंग्स भी शुरू होने वाली है। ये तो हो गई ट्रिगर्स की बात आज के लिए।
ओके, आइए, नतीजे भी आए हैं, अपडेट्स भी हैं, खबरें भी हैं। अरमान मॉर्निंग, बताएँ कौन से नतीजे और अपडेट्स लेकर आए हैं आप?
जी गुड मॉर्निंग। नतीजों में सबसे पहले केपीआई ग्रीन एनर्जी, यहाँ पर आपको नतीजे बढ़िया दिख रहे हैं। आय 35 परसेंट बढ़कर आई है, कामकाजी मुनाफा वो भी 35 परसेंट बढ़ा है। मार्जिन देखेंगे थोड़े से इंप्रूव होके आए, 32.7 परसेंट से इंप्रूव होके 32.9 परसेंट पर आते हुए दिखे हैं और मुनाफा 21 करोड़ से बढ़कर 35 करोड़ पर आता हुआ दिखा है। धामपुर बायो, यहाँ पर आय 5 परसेंट बढ़कर आई है, कामकाजी मुनाफे में 14 परसेंट की आपको गिरावट दिखेगी और मार्जिन जो है वो 4.3 परसेंट से गिरकर 3.5 परसेंट पर आते हुए दिखे हैं। और मुनाफे में भी आपको काफ़ी बड़ी गिरावट, लगभग 99 परसेंट के आसपास की गिरावट दिखेगी, क्योंकि जो अदर इनकम है वो काफ़ी गिर के आई है। जो पिछली बार 6.2 करोड़ की थी वो इस बार 0.6 करोड़ के आसपास आती हुई दिखी है। Q2 के अपडेट्स की बात करें, कंटेनर कॉप, यहाँ पर जो Q2 में कुल वॉल्यूम्स हैं साढ़े सात परसेंट के आसपास जो है वो बढ़कर आते हुए दिखे हैं और घरेलू वॉल्यूम्स में 26 परसेंट के आसपास की आपको बढ़ोतरी दिखेगी। द फिनिक्स मिल्स, यहाँ पर Q2 में एफ आई ट्वेंटी फोर में कुल कंजम्पशन की बात करें तो वहाँ पर 20 परसेंट की बढ़ोतरी है। कीस्टोन रियल्टर्स कंपनी कंपनी ने एफ आई ट्वेंटी फोर की दूसरी तिमाही के लिए लगभग 306 करोड़ के जो प्री सेल्स दर्ज की है और कलेक्शन की बात करें तो वो लगभग पाँच सौ पिचासी करोड़ के आसपास जो है मजबूत आता हुआ दिखा है। खबरों के हिसाब से सबसे पहले आपको शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया यहां पर ध्यान रखना है, क्योंकि Zee Business से खास बातचीत पर शिपिंग कॉर्पोरेशन शिपिंग कॉर्पोरेशन के अगर आप देखें वहां पर मैनेजमेंट जो सीएमडी जो है वो बोलते हुए दिखे हैं कि शिपिंग कॉर्पोरेशन के विनिवेश की प्रक्रिया जो है वो जारी है और सरकार का लक्ष्य एफ आई ट्वेंटी फोर में पूरी होगी जो है विनिवेश की प्रक्रिया। और इसी के साथ साथ भारत सरकार अगर आप देखें एमसीआई लाल से के लिस्टिंग की बात पर एडवांस स्टेजेस पर भी है।
ओके, ये है आपके लिए कुछ बड़ी खबरें और ऑफकोर्स शिपिंग कॉर्पोरेशन पर रखनी है नज़र। कुशल, कुछ और खबरें भी हैं आपके पास?
बिल्कुल दीप, खबरों में टाटा स्टील फोकस में रहेगा क्योंकि यहाँ पर फिच ने रेटिंग अपग्रेड किया है, डबल बी प्लस से अपग्रेड करके अब ट्रिपल बी माइनस कर दिया है और आउटलुक जो है इन्होंने स्टेबल रखा है। जोमैटो, कुछ रिपोर्ट्स ऐसी अब आती हुई दिख रही है, जोमैटो ऑफकोर्स फोकस में रहने वाला है क्योंकि स्विगी की जो परेशानी है वो बढ़ती हुई दिख रही है। मुंबई में स्विगी की डिलीवरी पार्टनर्स इनडेफिनेट स्ट्राइक पर जा चुके हैं और इस वजह से इनका जो क्विक डिलीवरी ऐप है इंस्टामार्ट वो पूरी तरह से बंद है और साथ ही जो मुंबई में कई इलाकों में जो फूड डिलीवरीज है उस पर भी अभी अब अभी जो स्टेटस है वो बंद का है। आ, कम भुगतान और डिलीवरी दायरे में विस्तार की वजह से ये स्ट्राइक शुरू की गई है। 8 अक्टूबर से ये स्ट्राइक ऑलरेडी शुरू हो चुकी है। जीनस पावर इंफ्रा, यहाँ पर सब्सिडरी को करीबन 3115 करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला है करीबन 35 लाख स्मार्ट प्रीपेड मीटर बनाने के लिए। जीआर इंफ्रा और पटेल इंजीनियरिंग ये भी फोकस में रहेंगे क्योंकि छत्तीस सौ सैंतीस करोड़ के सिविल वर्क के लिए एनएचपीसी के साथ इन्होंने करार किया है। कंसोर्शियम दिबांग पावर और एनएचपीसी के बीच ये करार हुआ है और कंसोर्शियम में आप देखिए तो कंपनी की जो हिस्सेदारी है वो 50 परसेंट की है और पटेल इंजीनियरिंग भी 50 परसेंट का कंसोर्शियम होल्ड कर रहा है। भागेरिया इंडस्ट्रीज कंपनी ने बहरीन बहरीन में करीबन 105 करोड़ का सोलर ईपीसी प्रोजेक्ट्स का ऑर्डर जीता है और 10 साल के लिए ये कॉम्प्रिहेंसिव ऑपरेशन मेंटेनेंस और वाटर प्रूफिंग के लिए ये प्रोजेक्ट इनको मिलता हुआ दिखा है। और अंत में दिलीप बिल्डकॉन, जहां पर राजस्थान सरकार से करीबन तीन करोड़ रुपए का ऑर्डर इनको मिला है और अगले 44 महीने में ये जो डैम का ऑर्डर मिला है इसका निर्माण किया जाएगा।
ओके, तो ये है आपके लिए कुछ और बड़ी खबरें। अरमान बताएं, फाइनल सेट ऑफ खबरें कौन सी है?
जी, कुछ ही खबरें हैं जिसमें सबसे पहले इमामी और डाबर, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है क्योंकि Zee Business की खबर का बड़ा असर जो है यहाँ पर पड़ता हुआ दिखा है। ठंडे तेल पर की गई कवरेज का यहाँ पर आपको बड़ा असर होता हुआ दिखा है। ड्रग और फूड रेगुलेटर को यहाँ पर चिट्ठी भी लिखी जाएगी और स्टैंडर्ड उत्पाद पद्धति कपूर की मात्रा की जो है वो समीक्षा भी होगी और इसके ठंडे तेल के, के साथ साथ विज्ञापनों की भी जो है समीक्षा की जाएगी। अवेंताल यहाँ पर एक शेयर पर दो बोनस शेयर को मंजूरी मिलती हुई दिखी है। और अंत में बजाज इलेक्ट्रिकल्स यहाँ पर बजेल प्रोजेक्टर्स प्रोजेक्ट्स को पावर ग्रिड की सब्सिडरी से लगभग 98 करोड़ का सर्विस कॉन्ट्रैक्ट मिला है और ये राजस्थान में सोलर एनर्जी के कामकाज के लिए जो है इनको सर्विस कॉन्ट्रैक्ट मिलता हुआ दिखा है।
ओके, ये है आपके लिए सारी खबरें। आज काफी सारे स्टॉक्स पर आपको बड़ा एक्शन दिखने वाला है और ढेरों ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी हैं। चलते हैं आशीष के पास एफआईआर के लिए। मॉर्निंग आशीष, पहले तो आज की जो फार्मा पर बड़ी रिपोर्ट है इसके बारे में बताइए।
बिल्कुल मॉर्निंग दीपांशु। देखिए मैक्वायरी की तरफ से रिपोर्ट आई है फार्मा पूरे पैक पर, जहां पर अगर आप देखें तो ढेर सारे स्टॉक्स पर कवरेज है। ये मान रहे हैं कि ड्रग शॉर्टेज जो है यूएस में इसकी स्थिति बनती हुई नजर आ रही है और जो जेनरिक मैन्युफैक्चरर्स हैं यूएस में कारोबार है, एक्सपोजर है, इनको यहाँ पर एक थोड़ा सा फायदा देखने को मिल सकता है। सबसे पहले देखिए दिग्गज सन फार्मा, यहाँ पर इन्होंने आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है। 1123 का भाव, 1275 का टारगेट। दिग्गज डॉक्टर रेड्डीज यहाँ पर देखिए आउट परफॉर्म की रेटिंग दे रहे हैं 6300 के लक्ष्य के लिए। औरबिंदो फार्मा पर आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है, लक्ष्य 600 से सीधे बढ़ाकर हजार रुपए कर दिया, लेकिन स्टॉक ऑलरेडी नौ सौ ग्यारह रुपए पर चल रहा है। इसके अलावा अगर आप देखें तो लुपिन यहाँ पर भी आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है, सात सौ नब्बे रुपए से लक्ष्य को बढ़ाकर बारह सौ पचहत्तर कर दिया है, ग्यारह सौ पचास के करीब का भाव चल रहा है। आ, इसके अलावा अगर आप देखें तो मैनकाइंड फार्मा यहाँ पर रिपोर्ट आई है काफ़ी बढ़िया, जहां पर आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा और लक्ष्य जो है चौदह सौ पचास से सीधे बढ़ाकर दो हज़ार कर दिया है, सत्रह सौ अड़सठ रुपये का भाव चल रहा है। और साथ में अगर आप देखें तो उन्होंने ईपीएस के एस्टिमेट्स में भी बढ़ोतरी की है। एरिस लाइफ साइंसेज यहाँ पर आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है, लक्ष्य 830 से बढ़ाकर 1100 कर दिया है।
ओके, फार्मा स्टॉक्स पर तो आज आपको रखनी है नजर। और कौन सी रिपोर्ट्स हैं आशीष आपके पास?
फाइनेंशियल्स बैंक्स यहाँ पर भी फोकस रहेगा। एचएसबीसी की तरफ से बड़ी डिटेल्ड रिपोर्ट आई है। कोटक महिंद्रा बैंक होल्ड की रेटिंग को बरकरार रखा है, लेकिन जो लक्ष्य है वो 2170 से घटाकर 1930 रुपए कर दिया है। हालांकि अभी भी अगर आप देखें तो इनका टारगेट करंट मार्केट प्राइस से ऊंचा है, क्योंकि 1719 का भाव चल रहा है। एक्सिस बैंक यहाँ पर खरीदारी की राय दी है, लक्ष्य इन्होंने एक हज़ार चौहत्तर रुपये से बढ़ाकर करीब ग्यारह सौ सत्तर के करीब का कर दिया है। एसबीआई कार्ड्स पर रेटिंग का डाउनग्रेड भी किया और टारगेट कट भी किया। रेटिंग अगर आप देखें तो पहले खरीदारी की राय दिया करते थे, अब ये होल्ड की राय दे रहे हैं। लक्ष्य 990 से घटाकर 860 कर दिया है। हालाँकि अभी भी करंट मार्केट प्राइस से थोड़ा सा ऊपर है, सात सौ तिरासी रुपए का भाव चल रहा है और ईपीएस के अनुमान में भी अगर आप देखें तो इन्होंने थोड़ी सी जो है कटौती की है। हालाँकि गोल्डमैन सैक्स ने भी बिकवाली की राय दी और टारगेट प्राइस जो है 670 से मात्र बढ़ाकर 675 कर दिया है। एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस यहाँ पर एचएसबीसी की तरफ से आ गया डाउनग्रेड, पहले होल्ड की रेटिंग थी, अब रिड्यूस की रेटिंग दे रहा हूँ। लक्ष्य 380 से एडजस्ट करके चार सौ रुपये कर दिया, चार सौ छियासठ का भाव चल रहा है। बैंक ऑफ बड़ौदा पर एचएसबीसी का मानना है कि वैल्यूएशन अब इन्हें थोड़े से महँगे नजर आ रहे हैं, इसके चलते रेटिंग को डाउनग्रेड कर दिया है। खरीदारी की राय से होल्ड की रेटिंग दी है, लक्ष्य दिया 220 का, 212 का भाव चल रहा है। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक यहाँ पर एचएसबीसी ने रेटिंग को डाउनग्रेड कर दिया और लक्ष्य 530 से बढ़ाकर 620 रुपए कर दिया है। अदानी पोर्ट्स यहाँ पर खास एक्शन देखने को मिला था कल, हमने बताया भी था कि किस प्रकार से इंपैक्ट है, तो सीएलएसए की रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, 790 का भाव, आठ सौ अठहत्तर रुपए का टारगेट दिया है। रिलायंस इंडस्ट्रीज पर मॉर्गन स्टैनली की तरफ से रिपोर्ट आई है, ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, दो हज़ार आठ सौ इक्कीस रुपए के लक्ष्य के लिए। मान रहे कि अब तक जो कंसर्न्स थे निवेशकों की तरफ से काफी हद तक एड्रेस्ड हो गए हैं। मारुति नोमुरा न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखें, दस हज़ार चार सौ बाईस रुपए के लक्ष्य के लिए। टाटा मोटर्स जीएलआर के अपडेट के बाद सीएलएसए खरीदारी की राय देने लक्ष्य सात सौ अस्सी से घटाकर सात सौ सतहत्तर कर दिया है। और अंत में गुजरात स्टेट पेट्रोनेट, यहाँ पर अच्छी रिपोर्ट आई है एचएसबीसी की तरफ से, जहाँ पर खरीदारी की राय को बरकरार रखा है और जो लक्ष्य है वो दो सौ छियानवे रुपए से बढ़ाकर तीन सौ अट्ठाईस रुपए कर दिया, दो सौ अट्ठासी रुपए का भाव चल रहा है। और मान रहे कि भारत में जिस प्रकार से अगर आप देखें तो गैस कंजम्पशन बढ़ रहा है, इसका फायदा यहाँ पर देखने को मिलेगा और पावर सेक्टर में भी जो बढ़त है इसका भी बेनिफिट है, तो यहाँ पर फोकस रखेंगे।
ओके, तो ये हैं ढेर सारी खबरें और रिपोर्ट्स जिनके दम पर आज रहेगा भरपूर एक्शन। आइए इसी एक्शन को बढ़ाते हैं आगे, एक्सपर्ट्स के पैनल के साथ करते हैं शुरुआत पिक ऑफ द डे की। हिमांशु जी के साथ करेंगे शुरुआत। सर सुप्रभात, बताएँ आपकी आज की पिक।
सुप्रभात अनिल जी, सभी को सुप्रभात। अनिल जी, खरीदारी करनी है और खरीदना है बैंक ऑफ बड़ौदा। जिस तरह से अनिल जी इसमें एक मोमेंटम बना हुआ था, उसके बाद स्टॉक एक साइडवेज कंसोलिडेशन साइडवेज रेंज में अटका हुआ है और हमने देखा कि कल के खराब माहौल में भी स्टॉक ने जो अपनी रेंज का लोअर एंड है उसको होल्ड करने में स्टॉक कामयाब रहा। दो सौ ग्यारह रुपए पचहत्तर पैसे स्पॉट में आसपास कल क्लोज देखने को मिला है, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर खरीदारी करके चलें। दो सौ नौ रुपए का स्टॉप लॉस मेंटेन करना है। दो सौ सत्रह, दो सौ अठारह रुपए तक के intraday targets bank of Baroda में देखने को मिल सकते हैं। दो सौ अठारह रुपए के ऊपर अगर ये क्लोज होता है आज या एक आध दिन में, तो उसके बाद इसमें एक बड़ा मूव आते हुए नजर आ सकता है।
तो बैंक ऑफ बड़ौदा में खरीदारी करने की राय है आपके लिए, हिमांशु जी की तरफ से खरीदारी करें इस स्टॉक पे आज के लिए। आइए तैयार हैं कुणाल, कुणाल जी, राकेश जी दोनों ही तैयार। पहले पहले राकेश जी के पास चलता हूँ। राकेश जी ज़्यादा रंग बिरंगे कलरफुल लग रहे हैं, मतलब टाई तो देखिए ऐसी चमक के निकल के आ रही, पूछिए मत। ओहो बंसल जी सुप्रभात, बताएँ सर।
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात अनिल जी। दीपांशु अनिल जी, कल बात हो रही थी ना कि शेर शिकार करता है बिना वेट एंड वॉच के।
हाँ।
अब मेरे को समझ नहीं आ रहा, अब ये तो शो के बाद शाम को जब कुणाल जी मुझे मिलेंगे तब पता चलेगा कि ये टाई का कॉम्प्लीमेंट है कि इसको भी चेंज करना है अनिल जी।
चलिए कुणाल जी की क्या राय है मुझे बताना, जो भी होगी मैं उसको गलत ही बोलूँगा।
हम्म।
अगर वो बोलेंगे कॉम्प्लीमेंट है तो मैं कहूँगा नहीं मैंने चेंज करने के हिसाब से कहा था, अगर वो बोले चेंज करने के हिसाब से तो, तो ताकि आपके चेहरे पे प्रसन्नता बनी रहे। <laughs> अगर कुणाल जी गलत पढ़ेंगे तो आपके, आप खुश होंगे कि नहीं होंगे ये बताइए।
नहीं नहीं अनिल जी बिल्कुल खुश नहीं होऊँगा मैं तो। देखिए अब कुणाल जी ने शिकायत भी बंद कर दी। अनिल जी आज जो शर्ट मैंने पहनी है, कल same to same shirt Anil ji Kunal ji पहन के आए हुए थे।
हाँ।
दो, ये दो शर्ट्स अनिल जी मैं विदेश से लाया था, एक कुणाल जी को दी, एक मैंने दी।
अच्छा।
वो अलग बात है कुणाल जी ने पहले पहन ली और मैं आज पहन रहा हूँ अनिल जी।
<laughs> कुणाल जी बोले वापस ले ले, इससे पहले पहन लो। <laughs> तो बढ़िया है। चलिए बताएँ सर आज का पिक ऑफ द डे।
अनिल जी आज का मेरा पिक ऑफ द डे है हिंदुस्तान यूनिलीवर, जो काफी दिनों से मुझे अच्छा लग रहा है। और जब मैं शो पे नहीं था तब सबसे पहले इसको मेरे मित्र हिमांशु जी ने अनिल जी स्पॉट किया था, तो Zee Business के अनिल जी अपडेट मिलते रहते थे। हिमांशु जी ने शायद 2504, 2505 के अराउंड स्पॉट किया था, उसके बाद रैली भी ली है। और कल भी अनिल जी दो बार मैंने कुणाल जी के पास निवेदन भेजा था इसका क्या pick of the chart corner के लिए, बट जैसे हम लोगों ने फिल्टर लगा रखे हैं तो कुणाल जी के फिल्टर पे नहीं आ रहा था। मेरा तो पिक ऑफ द डे है हिंदुस्तान यूनिलीवर 2480, 2480 का लगाना है, स्टॉप लॉस 2577 के टारगेट के लिए लीवर है मेरा पिक ऑफ द डे.
तो आप है ना ऐसे सिचुएशन में एक काम क्या करें बंसल जी, धमकी दे दें कुणाल जी को, आप एग्री कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो चार्ट करने के लिए, नहीं तो कल पिक ऑफ द डे में दे दूंगा। <laughs> ये तो अपने आप है ना, फिर है ना कुणाल जी हाँ बोलना शुरू हुआ, बोले इससे बढ़िया कि कल अकेले दे दे, चलो साथ में दे दे। वैसे बाय द वे आपने कहा कल नई शर्ट पहनी कुणाल जी, कुणाल जी की शर्ट आज मुझे नहीं दिख रही है ना, नहीं कुणाल जी सारी नई शर्ट अभी पहन लेंगे, दिवाली पे क्या करेंगे फिर हम?
हाँ, करेक्ट सर, शाइनिंग थोड़ी है,
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी देखिए, शर्ट तो ठीक है अनिल जी, लेकिन जो बंसल जी की टाई है वाकई में पसंद आ रही है अनिल जी।
हाँ।
तो अगर अनिल जी शर्ट लाए भाई साहब तो एक टाई भी साथ में ले आते तो कॉम्बिनेशन बन जाता मेरा भी। तो अनिल जी केवल शर्ट लेकर आए बताइए।
<laughs> देखो इससे बढ़िया बंसल जी हिमांशु जी जैसे लोगों को दो दो अप्रिशिएट करेंगे कि दिया, यहाँ पे देने के बाद एक दिया तो दूसरा नहीं दिया, अब वो देंगे तो फिर बोलेंगे सूट नहीं आया, <laughs> डिमांड बढ़ती जाएगी कुणाल जी की इसी तरह।
बढ़ते हैं एक एक करके।
<laughs> चलिए बढ़िया कुणाल जी, आप एंजॉय कीजिए, कम से कम बंसल जी आपके लिए कुछ लाए तो हैं। बताएं सर।
अनिल जी बिकवाली की राय है, बेचना है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन यानी आईओसी। अब आईओसी के लिए वजह तो सबको पता ही है कि क्यों गिरना चाहिए, लेकिन चार्ट पर एक पैटर्न बना है जिसको हेड एंड शोल्डर पैटर्न कहते हैं, और काफी अरसे, काफी वक्त लेकर के पैटर्न तैयार हुआ है। ब्रेकडाउन हमने कल के ट्रेड में आते हुए देखा। आज बाजार का कुछ मूड ठीक है तो थोड़ा ऊपर खुलने की संभावना है। ऊपर आए तो आईओसी को शॉर्ट करना चाहिए। मुझे लगता है कि 90 पार करना अब इसके लिए चुनौती होगी। नीचे मुझे लगता है 80 तक का एक लेवल है जहां तक आईओसी फिसल सकता है, तो मेरी बिकवाली की राय है। यहां पर एक स्टॉप लॉस रखें, 89 हाफ पर स्टॉप लॉस रखकर शॉर्ट करने की राय है। पहला टारगेट पिचासी रुपए का होगा, इवेंचुअल टारगेट तिरासी रुपए का होगा, तो 85, 83 के टारगेट के लिए आईओसी में शॉर्ट करने की राय।
ओके, आईओसी में शॉर्ट करने की राय आ रही है। कच्चे तेल के दाम काफ़ी तेज़ी से ऊपर गए हैं और इसका इम्पैक्ट इन कंपनीज पर आपको आते हुए भी दिखेगा। कंटेनर कॉर्पोरेशन कॉनकॉर, बंसल जी जरा एक बार इसकी चार्ट देख लें। इनमें इनका जो Q2 अपडेट आया है अच्छा आया है, करीब साढ़े सात परसेंट की वॉल्यूम ग्रोथ कंपनी ने दिखाई है। घरेलू वॉल्यूम्स में करीब 26 परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर आपको आती हुई दिखी है। कॉनकॉर चार्ट क्या कहती है सर? कल मामूली सी गिरावट आई थी इसमें।
जी दीपांशु, कल मामूली सी गिरावट आई थी और जो इसके इंपॉर्टेंट सपोर्ट हैं 697, 700 के, उनको रिस्पेक्ट कर रहा है। और आपने दीपांशु इसको एकदम राइट लेवल पे इसको हाईलाइट करा है। रिस्क रिवॉर्ड जो है ना वो खरीदारों के फेवर में है, तो 695 के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना चाहिए दीपांशु। यहाँ पे पहला टारगेट 740 का बैठता है और एक बार 740 के लेवल्स टूटेंगे तब एक नया अपमूव देखने को मिलेगा। तो 740, 745 के टारगेट्स के लिए विद स्टॉप लॉस ऑफ 695 कॉनकॉर खरीदारी का एक प्रबल दावेदार है।
ओके, खरीदारी का प्रबल दावेदार है कॉनकॉर, रखिए नजर। और लॉजिस्टिक्स टीम तो ऑफकोर्स हमारे रेडार पर रही है और यहाँ पर आपको एक्शन भी बनते हुए दिख रहा है। की स्टोन रियल्टर्स, कुणाल जी जरा इस पर एक बार नजर डालें। एफ वाई ट्वेंटी फोर की दूसरी तिमाही का जो अपडेट आया है, 306 करोड़ की प्री सेल्स इन्होंने दर्ज की हैं, पाँच सौ पचासी करोड़ का इनका कलेक्शन रहा है। अच्छे अपडेट आया है, अच्छी प्री सेल्स के आंकड़े भी आते हुए दिख रहे हैं। चार्ट्स क्या कहती हैं सर की स्टोन रियल्टर्स?
देखिए, करेक्शन यहाँ पर काफी समय से चल रहा है।
दीपांशु, सवाल मुझसे था?
जी सर, जी कुणाल जी, आपसे ही था की स्टोन रियल्टर्स।
जी जी, तो देखिए दीपांशु, पिछले कुछ दिनों में हमने इसमें एक अच्छा खासा करेक्शन आते हुए देखा है और मुझे लगता है करेक्शन आ जाने के बाद स्टॉक अब एक सपोर्ट के करीब है। 520 रुपए के आसपास ये सपोर्ट है, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर थोड़ा स्टेबलाइज हो जाएगा और बहुत उम्मीद यह है कि एक रेंज में सेटल हो जाएगा 520 से 580 के बीच में। तो मेरी राय में इन स्तरों के आसपास बाय करके चलना चाहिए। 580 का टारगेट होगा और 520 के नीचे एक स्टॉप लॉस।
ओके, तो यह है आपके लिए की स्टोन रियल्टर्स जिस पर रखनी है नजर। शिपिंग कॉर्पोरेशन, हिमांशु जी एक बार इस पर नजर डालें। एक्सक्लूसिव बातचीत हुई है हमारी सीएमडी साहब के साथ और काफी सारे अपडेट्स आए हैं, आगे का आउटलुक आया है। जो एससीआई लैंड एसेट्स है उसको भी जल्द लिस्ट करने की बात चल रही है और इसी साल विनिवेश पूरा करने की भी बात उन्होंने कही है। कल रिकवरी के साथ डेज हाई पर बंद हुआ था, हालांकि दो परसेंट नीचे था, बट एंड में स्मार्ट रिकवरी आई थी इसमें। चार्ट्स क्या कहते हैं सर आज के लिए?
दीप, न केवल आज बल्कि पोजिशनली भी चार्ट सेटअप, चार्ट स्ट्रक्चर काफी पॉजिटिव है। एक सौ चवालीस रुपए के आसपास कल स्टॉक में क्लोजिंग देखने को मिली है। बहुत शॉर्ट टर्म जिनका नजरिया है उनके लिए एक सौ अड़तीस रुपए का स्टॉप लॉस रखना चाहिए और तेजी की पोजीशन में बने रहें। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि ये स्टॉक कम से कम आने वाले छह से आठ महीने आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए। एक अच्छी तेजी के बाद स्टॉक एक साइडवेज कंसोलिडेशन में है और इवेंचुअली इसमें से एक ब्रेकआउट आता हुआ नजर आएगा। स्टॉक जब भी एक सौ पचपन, एक सौ छप्पन रुपए के ऊपर क्लोजिंग देगा, मुझे लगता है फिर नेक्स्ट लेग दो सौ रुपए की अपसाइड स्टॉक में देखने को मिलेगी, बट ये पोजिशनल नजरिया।
हम्म, थोड़ा पोजिशनल नजरिए से इसे अप्रोच करिए, बट शिपिंग कॉर्पोरेशन आज एक्शन में रह सकता है। टाटा स्टील, इसमें भी आपको एक्शन दिख सकता है। बंसल जी जरा इस पर एक बार नजर डालें। फिच ने रेटिंग अपग्रेड करी है, ट्रिपल बी नेगेटिव कर दी है, आउटलुक भी इनका स्टेबल आया है, डबल बी पॉजिटिव से अब ट्रिपल बी नेगेटिव हो गई इनकी रेटिंग। टाटा स्टील की चार्ट्स क्या कहती हैं सर?
लॉन्ग टर्म चार्ट्स तो बढ़िया हैं इसके, 123, 124 के अराउंड चल रहा है और मुझे लगता नहीं है जो ऑनगोइंग मैटर्स को लेके वॉलेटिलिटी चल रही है इसमें स्टॉक जो है 110, 115 का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इसको तोड़ेगा तो थोड़ा सा भी दीपांशु नीचे मिलता है तो खरीदारी की राय है। ट्रेडिंग के नजरिए से स्टॉप लॉस जो है 114 पे लगाना चाहिए और टेक्निकली जो है टारगेट्स 136, 137 के बैठते हैं।
ओके, तो ये है आपके लिए राय टाटा स्टील पर, जहाँ आया है रेटिंग अपग्रेड। <coughs> माफ कीजिएगा। आइए जैन साहब का किया जाए स्वागत। सुप्रभात जैन साहब, बताएं sir pick of the day.
Yes, very good morning Anil ji. आज का जो मेरा पिक ऑफ द डे है वो है एचयूएल, और दूसरा एक और दूंगा अनिल जी। वैसे तो मैं मंडे को आता हूं पिक्स ऑफ द वीक बताता हूं, बट आज मैं दो पिक्स देना चाहूंगा और एक बीएसई है। तो बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और एचयूएल, ये दो स्टॉक्स मैंने पिक्स ऑफ द डे में रहेंगे।
क्या तबीयत तो ठीक है आपकी?
हाँ, अरे कम दिया इसीलिए।
हैं? नहीं नहीं, कम दिया नहीं, कम दिया और कम बोले भी, ऐसा मतलब अगर आप चाहे तो रेस्ट कर सकते हैं आज शो में।
हाँ, हम तो रेडी थे।
कुणाल जी, राकेश जी संभाल लेंगे, कोई टेंशन नहीं है।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल सर।
हाँ सब ठीक है ना?
हम कल सारा बोल दिया था ना सर, कल कंटेंट मेरा पूरा खत्म हो गया था।
किसी ने डांट वाट तो नहीं लगाई?
नहीं नहीं,
अच्छा ठीक है, ओके।
कल मार्केट ने डांट लगाई है, फटकार तो मार्केट ने
मार्केट का तो चलता रहता है। मार्केट के तो क्या है, मार्केट पे और घर में और बाजार में दो जगह तो वो तो नॉर्मल है, कहीं और तीसरा कुछ नहीं हुआ ना आपका?
नहीं, नहीं, नहीं।
ठीक है, चलिए। तो जैन साहब की तरफ से बीएसई खरीदारी करने की राय और साथ ही एचयूएल भी जैन साहब को है पसंद। आज की दो पिक्स आपके लिए जैन साहब की तरफ से आती हुई। जी
हम्म, बिल्कुल। आइए कुछ और काउंटर्स पर भी रखनी है नज़र जहां पर आपको आज एक्शन आते हुए दिखेगा। इमामी और डाबर यहाँ पर रखिए नज़र। हमारी खबर का बड़ा असर है, हमने एक मुहिम बताई थी ठंडे तेल पर कवरेज को लेकर बड़ा असर आया है। ठंडे तेल के इस्तेमाल, प्रोडक्शन, आउटपुट और साथ ही विज्ञापनों को लेकर एक समीक्षा करनी करी जाएगी, ये आपके लिए खबर आ रही है। इमामी का एक बार चार्ट जरा पूछते हैं। हिमांशु जी जरा बताएं सर इमामी का चार्ट।
दीप, स्टॉक में हायर लेवल से एक डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिली है और जो कल का क्लोज था वो एक इन्फ्लेक्शन पॉइंट है। अगर स्टॉक आज के सेशन में 505 या 500 रुपए के नीचे बंद होता है तो यहाँ पर एक चार्ट पैटर्न कंप्लीट होता हुआ नजर आएगा, जिसको बोलते हैं हेड एंड शोल्डर टॉप। 500 रुपए के नीचे स्टॉक वीक हो जाएगा और मुझे लगता है उस कंडीशन में स्टॉक आने वाले दिनों में 460 470 रुपए तक गिरने का एक पोटेंशियल रखता है।
ओके बंसल जी, डाबर जरा एक बार इसको भी देख लें, ये भी इंपैक्ट होता है। कल इमामी तो डेज लो पर बंद हुआ था, डाबर के लिए क्या राय है आपकी?
दीपांशु, डाबर को भी देखें तो कंटिन्यूसली यहाँ पे भी जो रुझान है लोअर टॉप लोअर बॉटम्स का है, ट्रेंड यहाँ पर डिस्टॉर्टेड है और लेवल सारे टूटे हुए हैं। पुल बैक पर 548, 550 के अराउंड बिकवाली की राय होगी, जिनके पास है निकलने की राय होगी। एज ऑफ now दीपांशु, अगर एफएमसीजी स्पेस से कोई काउंटर सबसे अच्छा लग रहा है टेक्निकली वो है हिंदुस्तान यूनिलीवर, तो इस स्पेस में अगर कुछ खरीदना है तो लीवर के साथ जाने की राय होगी।
ओके, तो ये है आपके लिए एचयूएल, जहां पर आपको रखनी नजर।
ये बार बार आप लीवर रिकमेंड करके क्या कुणाल जी को चिढ़ा रहे हैं क्या?
हाँ
नहीं नहीं अनिल जी, देखिए कुणाल जी का भी, कुणाल जी भी Anil ji has cross that age, वो चिढ़ने वाली एज को खत्म कर चुके हैं और लीवर का तो अनिल जी अपना साइज है, उसको कुछ फर्क नहीं पड़ता है अनिल जी।
हाँ, उन्होंने खत्म किया हो तो क्या आपने थोड़ी खत्म की चिढ़ाने वाली एज, उन्होंने चिढ़ने वाली खत्म की है, आप अपनी एज के ऊपर जाके क्यों कर रहे हैं भैया? बराबर आप तो करते हो अपना का। जी जैन साहब कुछ कह रहे हैं। जी जैन साहब, नहीं नहीं कुणाल जी, सॉरी कुणाल जी कह रहे हैं। जी कुणाल जी।
नहीं अनिल जी, अनिल जी, बंसल जी की गलतफहमी है अनिल जी, कोई व्यक्ति अगर टाई ना लाए मेरे लिए तो अनिल जी मैं चिढ़ जाता हूँ अनिल जी, तो अनिल जी गलत समझ रहे हैं।
<laughs> चिढ़ने के कारण अलग हो सकते हैं, लेकिन ये तो बात बराबर, लेकिन इसलिए आज लगता है जैन साहब का सपोर्ट मिल गया है बंसल जी को।
हम्म
जैन साहब, आपको पहले पता था क्या बंसल जी ने रिकमेंड किया एचयूएल आज?
नहीं नहीं, एचयूएल की खास बात यह है कि ऐसे मार्केट में भी एचयूएल ग्रीन में कोशिश कर रहा था, फिर काफी करेक्टेड स्टॉक है, डाउनसाइड कम लगा तो मुझे लगा कि एचयूएल एक अच्छा बेट हो सकता है। और ऐसे मार्केट्स में थोड़ा डिफेंस वाले स्टॉक में भी नहीं जा सकते, डिफेंसिव स्टॉक्स में जाना चाहिए। तो मुझे लगा कि डिफेंसिव स्टॉक्स में HUL can be a good bet. TCS वगैरह और आईटी वगैरह थोड़े अच्छे लगते ही थे, तो कल मैंने आईटी दे दिया था, तो मैंने देखा कि आज डिफरेंट फ्लेवर दिया जाए। बट यस, बाद में मुझे रियलाइज हुआ कि अच्छा ये तो बंसल जी ने भी दिया है।
ओके, तो चलिए एचयूएल पर भी रखिए नजर, ये भी आपको अच्छे एक्शन में दिखेगा। बट कंजम्पशन से एचयूएल पर सबका फोकस ज्यादा बना हुआ है, ये आपके लिए क्लियर आ रही है। जैन साहब, जीनस इंफ्रा, जीनस पावर इंफ्रा, इस पर एक बार जरा नजर डालिए। इनकी एक सब्सिडरी को 3115 करोड़ का बड़ा ऑर्डर मिला है, करीब 35 लाख स्मार्ट प्रीपेड ऑर्डर्स के लिए मिला है और अब इनकी कुल ऑर्डर बुक भी 14,000 करोड़ की हो गई। बड़ा ऑर्डर सर, जरा एक बार जीनस पावर पर अपनी राय दें।
यस यस बिल्कुल। देखिए ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी मूव दिया है पिछले कुछ महीनों में, चार पाँच महीनों में देखिए मतलब ऑलरेडी ढाई गुना तीन गुना हो चुका स्टॉक और ऐसे वैल्यूएशंस पे है ये। ये सारी चीजें कहीं ना कहीं देखिए प्राइस्ड इन है और इसके बारे में मैं चैनल पे जब भी, भी डिस्कस हुआ था स्मार्ट मीटर्स का तो मैं चैनल पे भी था दोपहर वाले शो में, तो जीनस पावर हो या स्नाइडर हो, इन सब के बारे में बात हो रही थी। तो this company has out performed और इनको जिस तरीके से बाहर के इन्वेस्टमेंट्स भी आ रहे हैं कंपनी में, जो ऑर्डर बुक है, कुछ तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो जिनको एंट्री करनी है वो थोड़ा बहुत स्टैगर्ड वे में देखिए 220-25 के रेंज से लेकर ये मतलब ये रेंज है कि कम से कम 220-25 के लगभग आए, 220-25 से लेकर 50 का रेंज हो, क्योंकि मतलब जिस तरीके का मार्केट से हो सकता है कि ये मार्केट्स में करेक्ट हो, but it's a very positive news और आगे आने वाले दिनों में ये कंपनी कहीं ना कहीं एक नेक्स्ट ऑर्बिट में जाने वाली है, ऐसा मेरा मानना। बट सब कुछ देखता हूं तो कहीं ना कहीं वैल्यूएशंस ऑलरेडी काफी हायर साइड पे है, so that also confuses me. तो मुझे ऐसा लगता है कि जिन्होंने लिया हुआ वो होल्ड करें, जिनको लेना वो थोड़ा करेक्शन का इंतजार करें।
बिल्कुल, जिन्होंने लिया हुआ है होल्ड करें, जिनको लेना है थोड़े करेक्शन का इंतजार करें, बट फोकस में रखिए क्योंकि ये स्पेस आपके लिए काफ़ी एक्टिव हो रही है। जी आर इंफ्रा, इस पर भी हम रखनी है नज़र। एक बड़ा करार किया है Kunal ji, G R infra Patel engineering ने एनएचपीसी के साथ करार किया है, करीब 3600 करोड़ का ये बड़ा ऑर्डर है जिसमें इनकी भी अच्छी खासी हिस्सेदारी है। जरा राय दें सर जी आर इंफ्रा के चार्ट पर।
देखिए, पिछले कुछ दिनों से देखें दीपांशु तो स्टॉक डिस्ट्रीब्यूट डिस्ट्रीब्यूशन एक चार्ट पर हम होता हुआ देख रहे हैं और मुझे लगता है कि थोड़ी और डाउनवर्ड प्रेशर स्टॉक में बना रहेगा। अब हो सकता है इस खबर के चलते कुछ उछाल आपको आते हुए दिख जाए, लेकिन मुझे लगता है कि जब तक स्टॉक डिसाइसिवली 1300 के लेवल्स को पार न कर ले तब तक इसमें नई खरीदारी नहीं करनी चाहिए। मेरी राय में जिनके पास पोजीशन है उछाल में निकलने का प्रयास करें।
ओके, उछाल में निकलने का प्रयास करें अगर आपके पास इसमें पोजीशन है। चलिए देखते हैं, एक्शन आपको इन स्टॉक्स में भरपूर दिखने वाला है। एक और काउंटर जहां पर आपको एक्शन अच्छा खासा बनते हुए दिख सकता है, जीएम ब्रूरीज। बंसल जी एक बार इसका चार्ट देख लें, आज इसके नतीजे आने वाले हैं। जीएम ब्रूरीज क्या कहता है सर ये?
दीपांशु, इसका टेक्निकल चार्ट देखें तो चार्ट तो इसका बढ़िया है। इनफैक्ट कल भी देखें तो कल, कल भी इसमें कोई गिरावट देखने को नहीं मिली है, ऊपर की तरफ ही गया था और पिछले चार पांच दिनों से कंटिन्यूसली रैली ले रहा है, तो कोई नियर बाय ट्रेडिंग के नजरिए से स्टॉप लॉस नहीं है। जिनके पास है होल्ड करें 835 840 के टारगेट्स के लिए, और करेक्शन पे अगर ये स्टॉक 735 740 के अराउंड मिलता है तो वो अच्छे स्तर हैं, उन स्तरों के अराउंड खरीदारी की राय होगी।
ओके, तो ये है आपके लिए जीएम ब्रूरीज जहां पर आपको रखनी है नज़र। देखते हैं आज नंबर से पहले एक्टिव रह सकता है ये काउंटर। कल भी हमने देखा था वीक बाजार में करीब डेढ़ परसेंट आपके लिए ऊपर बंद होते हुए दिखा था। एसबीआई कार्ड्स, इस पर आया है डाउनग्रेड, ये इंटरेस्टिंग आपके लिए राय आ रही है आज ब्रोकरेजेस की तरफ से। भरोसा नहीं है, गोल्डमैन सैक्स ने सेल रेटिंग दी है, हालाँकि टारगेट पाँच रुपये बढ़ाया है, बट एचएसबीसी ने बाय से इसे डाउनग्रेड करके होल्ड कर दिया है और टारगेट भी इन्होंने करीब एक सौ तीस रुपये से घटाया है। कुणाल जी, एसबीआई कार्ड जरा देखें, वैसे भी इन दोनों ब्रोकरेजेस के टारगेट प्राइस के नीचे है, उसके आसपास ही है, बट डाउनग्रेड आया है इस पर सर।
देखिए, ये स्टॉक शॉर्ट टर्म में परफॉर्म नहीं कर रहा है दीपांशु, हम काफ़ी समय से देख रहे हैं कि एक लगातार अंडर परफॉर्मेंस चल रही है, लेकिन अगर इसको आप थोड़ा सा लॉन्ग टर्म व्यू लेकर के देखें तो मुझे लगता है कि एक ये बड़ा बेस बिल्डिंग यहाँ पर चल रही है, एक बड़ा सपोर्ट है जो कि लगभग 725-30 के आसपास है, तो मेरी राय में नीचे के लेवल्स पर जरूर इसको अक्यूमुलेट करके चलना चाहिए। थोड़ा सा लॉन्ग टर्म व्यू रखें तो ये स्टॉक एक अच्छा वैल्यू क्रिएटर बन सकता है। गिरावट में मेरी खरीदारी की राय है तो स्टॉक और मान लीजिए इन स्तरों से फिसल जाए तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से एसबीआई कार्ड को डेफिनेटली अक्यूमुलेट करें।
लॉन्ग टर्म के लिहाज से खरीदें, लेकिन गिरावट पर अभी नहीं। ये राय आपके लिए कुणाल जी की तरफ से।